आपका नींबू अगर पाँच सात सालों से फूल नहीं आ रहा है, ना फल ही बन रहा है, फल बन के भी झड़ जा रहा है, गमला में है और ऐसा ग्रो कैसे कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा क्या चीज़ दे सकते हैं, मैं ये खाद दे रहा हूँ और एक मुट्ठी उसमें डालूँगा, उसके बाद आप देख लीजिएगा इसका ग्रोथ इतना ज़्यादा करता है और ये इतना अच्छा बन जाता है। अगर रूट बॉन्ड हो गया है तो ज़रूर उस गमला में से निकाल दे और पैकेट में है तो पैकेट से भी निकाल दे। देखिए रूट बॉन्ड हो गया था, पन्नी में था, बहुत दिन से मैं ऐसे ही पन्नी में लगा के रखा हुआ था, लेकिन इसमें दो मतलब इसमें नींबू फरा हुआ था और नींबू को मैं अच्छी तरह से ग्रो करने के लिए इसको मैं ज़मीन पे लगा दूँगा। और ऐसे तो मेरे पास गमला में भी नींबू का प्लांट है जो कि खूब फ्लावर फ्रूट दे रहा है और वो थोड़ा बड़ा है और उस वो तो एक डब्बा में है जो कि डब्बा मेरा एक डालडा का डब्बा है, उसी में मैं उसे छेद करके नीचे से होल कर दिया हूँ और उसी में उसे लगा दिया हूँ और उसमें इतना ज़्यादा फूल फल आया है जो आप चौंक जाइएगा। वो सीडलेस नींबू है और ये मेरा जो है कागजी नींबू है और एक आता है हज़ारा नींबू जो इसमें बहुत ज़्यादा और भी फ्लावर देते हैं और भी फ्रूट होते हैं। अगर आप ज़मीन पे लगाइएगा तो उसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की तो कमी नहीं रहती है और ज़मीन पे आपका ग्रो बहुत आसान से हो जाता है। अगर आपके पास ज़मीन नहीं है मेरी तरह तो आप छत पे लगा सकते हैं, गमला में लगा सकते हैं। गमला में लगाना बहुत आसान होता है। ये देख सकते हैं कागजी नींबू, इसी में से वो प्लांट बनाए थे जिसे मैं एक पन्नी में लगा दिया था और पन्नी में लगा के यही वाला सेम नींबू है और इसमें देखिए फ्रूट फल सारा चीज़ धर लिया था। मैं जून जुलाई में इसका एक काम किया था, मैं उसे गमला में लगाने का काम अब कर दिया हूँ और एक प्लांट गमला में लगा दिया हूँ और एक प्लांट ज़मीन पे लगाया हूँ। ज़मीन पे लगाने के बाद ये देखिए इसी का छोटा पिछले साल जो लगाए थे ज़मीन पे वो ऐसा हो गया है और ये देखने में आपको सुंदर लग रहा होगा और ये ऐसे ही ग्रोथ करेगा और जब चार पाँच साल का हो जाएगा तो उतना बड़ा हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा इसमें फ्लावर फ्रूट आते हैं। मतलब ये एक तरह से सीड वाला रहता है, मतलब सीडलेस एक तरह से रहता है, लेकिन ये कागजी नींबू के नाम से बिकता है और ये मार्केट में आपको पाँच रुपये या दस रुपये के हिसाब से बिकता है। और अगर आपका भी फूल फल नहीं आ रहा है मेरी तरह तो आप अगर ऑर्गेनिक करना चाहते तो ऑर्गेनिक हम बताएँगे, इनऑर्गेनिक करना चाहते हैं तो वो भी खाद बता देंगे। पहले ज़मीन में आप गड्ढा खन लीजिए, अगर ज़मीन में लगाना चाहते हैं, अगर मिट्टी में लगा वो डब्बा में लगाना चाहते हैं तो आप डब्बा के लिए पहले वो जो खाद में बताया था वो दो मुट्ठी ऑर्गेनिक खाद होता है। ऑर्गेनिक खाद मतलब ये आप कोई भी नर्सरी वाले से पूछिएगा तो वो ऑर्गेनिक खाद के नाम से देते हैं, जिसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा रहता है, ह्यूमिक एसिड, जिब्रेलिक एसिड सारा जी पाया जाता है। देखिए जैसे ये प्लांट है और इसमें डाली भी बहुत अच्छा है। आप इसका प्लांट का दाम भी बता सकते हैं। हमने जो दाम बताया था इसमें दो फरा हुआ था, मैं उसे तोड़ लिया हूँ। और ये ऐसे तो ये प्लांट का दाम आपको दो सौ रुपये या तीन सौ रुपये देगा। आप अगर कागजी कह के लीजिएगा सौ से लेकर दो सौ रुपये तक जाएगा, लेकिन मैं वही प्लांट से ग्रो करवाया हूँ इसलिए मुझे उतना ज़्यादा नहीं पड़ा है, मुझे सिर्फ पाँच रुपये में ये प्लांट तैयार हो गया है। और इसमें मैं वही जो एक मुट्ठी इसमें डाल के रख देता हूँ और ये रूट बाउंड हो गया था तो हम देखे जो अब ज़मीन पे लगा देते हैं, काहे कि ये ये छः महीना का प्लांट हो गया था और वो एक मुट्ठी इसमें खाद दे दिया था और वर्मी कंपोस्ट और मिट्टी मिला के पचहत्तर परसेंट मिट्टी और पच्चीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट और ये एक मुट्ठी ये आपको ऑर्गेनिक खाद है और इसमें जिब्रेलिक एसिड, आयरन, फास्फोरस, एसिड और भी ह्यूमिक एसिड और भी जितने तरह के माइक्रो न्यूट्रिएंट है सारे चीज़ पाए जाते हैं, इसीलिए ये अच्छा है। ये इसे कहा जाता है नीम की खली इसमें मिलाया रहता है और भी तरह का माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मिला के इसे बनाया जाता है। और वो 25 परसेंट जो वर्मी कंपोस्ट डालूँगे उसमें मैं फंगिसाइड पहले ये प्लांट में डाल दूँगा, क्योंकि अगर रूट इधर से उधर कट गया होगा। आप फंगिसाइड चैम्पियन का ले सकते हैं, साफ कंपनी का ले सकते हैं, ये सब मिला के और ये मतलब वो खाद और वर्मी कंपोस्ट आप 25 परसेंट और ये थोड़ा पानी के बदला यही दे दीजिएगा। और ये आपको आधा मतलब दो ग्राम में एक लीटर पानी में मिला के और ये डाल दीजिएगा एक लीटर पानी। और नीचे गमला का मुंह पूरा खुला हुआ होना चाहिए। गमला में अगर लगा रहे हैं तो बीस बाईस इंच से ऊपर का गमला लीजिएगा। अगर ड्राम में लगा रहे हैं तो, तो कोई बात नहीं है। मैं बैर में कंटेनर में लगाया था तो कंटेनर में ही ये प्लांट बहुत अच्छा ग्रो करेगा। अगर मछली वाला जो आता है वो हम आराम से उसमें भी ग्रो कर सकते हैं। वो मछली वाला आता है कार्टून, वो प्लास्टिक मतलब फोम का रहता है, उसमें भी लोग ग्रो करते हैं। नीचे से छेद होना चाहिए और इसे अच्छी तरह से मिट्टी बैठा दीजिए और सेंटर में प्लांट ले जाइए और उसमें जो मैं खाद बताया था वो खाद आप एक मुट्ठी डाल दीजिए और एक मुट्ठी आपको नीम का खली जो होता है उसमें मिलाया रहता है, उसमें आपको एक मुट्ठी सरसों का खली डाल देना होगा। और और भी तरह का माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो भी आपके पास हो। मैं तो अगर आप नर्सरी वाले से लीजिएगा तो वो आपको एक मिक्स खाद करके बनाते हैं, वो इनऑर्गेनिक हो तो भी आप डाल सकते हैं। अगर वो डालना चाहते हैं तो वो मिक्स खाद आप कहिएगा तो सौ रुपये के जी के हिसाब से आपको दे देंगे। एक के जी आप ले लीजिए, उसमें इसमें पाँच से दस ग्राम या बीस ग्राम ही डालिएगा एक गमला में, और या ज़मीन पे भी लगा रहे हैं तो उतना दे दीजिएगा। तो वर्मी कंपोस्ट भी इसमें दिया हुआ है, तो इससे ये होगा जो ज़मीन पे भी बहुत अच्छा ग्रोथ करेगा। तीन बाई तीन का गड्ढा खन दिए हैं, उसी में डाल दिए हैं सारा चीज़।